हेलो दोस्तों, welcome to our channel exam everyday the ultimate GK solution. तो दोस्तों आज हम लेके आए हैं RRC group D का जो exam होने वाला है सत्रह अगस्त से, उसका जो है कौन से कौन से zone जो है बहुत ही ज़्यादा danger zone है वो आज हम देख लेंगे। छः ऐसे zone जो डेंजर है और दोस्तों जो छः ऐसे safe zone के बारे में भी हम बात करेंगे जो कि जिसमें जो है आपको पास होने का चांसेस बहुत ज़्यादा ज़्यादा है। और दोस्तों किस किस zone में जो सोलह zone है आपको पता ही होगा कि RRC का ये जो group d का exam हो रहा है ये सोलह जो zone में हो रहा है। और दोस्तों ये जो सोलह zone है उन सारे zone में जो है कितने लोगों ने जो है फॉर्म फिलअप किया है या फिर जो या, या फिर जो है पार सी पार सीट जो है कितना जो है फॉर्म फिलअप हुआ है वो भी हम देख लेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि हमारा ये जो चैनल है Exameveryday, इसे आप सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और दोस्तों ये जो इस तरह का वीडियो जो है हम RRC group D के बारे में जो है पल पल के खबर हम लाते रहेंगे। तो इसके लिए अगर आपको वो सारे खबर चाहिए तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। और दोस्तों बता दूं हमारा ये जो टेलीग्राम चैनल है इसे आप ज्वाइन कर लेना, इसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो इसे आप ज्वाइन ज़रूर कर लेना ताकि आपको पल पल का खबर मिल सके और दोस्तों पीडीएफ भी मिल सके। और दोस्तों बता दूं कि हमारा जो है ये R R R R C group D के लिए हमारा जो है क्विज जो है हम इस टेलीग्राम चैनल में अपलोड करते रहेंगे, तो आप वो उनका जो है आंसर भी देना, तो उससे आपको क्या होगा कि group d के exam में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि देखते हैं कि किस किस zone में कितना जो है फॉर्म फिलअप हुआ है और क्या-क्या है। हाँ तो देखिए दोस्तों पहला जो zone है वो दिया गया है या फिर जो है नॉर्थ सेंट्रल railway, यानी दोस्तों जो इलाहाबाद का zone है वहाँ पर जो है दोस्तों नौ लाख ग्यारह हज़ार के आसपास जो है फॉर्म फिलअप हुआ था टोटल। और दोस्तों जो टोटल वैकेंसी था वो था ये देखिए दिया गया है चार हज़ार तीन सौ सत्तर जो है ये इतना जो है टोटल वैकेंसी था। और दोस्तों पर सीट कंपटीशन यहाँ पर जो है वन हंड्रेड नाइन्टी टू है। तो दोस्तों ये जो छः पहला जो zone है ये zone देखिए मैंने इसे रेड कलर का किया है, ये जो zone है ये सब zone बहुत ही ज़्यादा जो है danger zone है। और दोस्तों यहाँ पर जो है पर सीट कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा हाई है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों सेकंड जो ऑप्शन दिया गया है आप यहाँ पर देख सकते हैं सेकंड जो नंबर पे दिया गया है नॉर्थ वेस्टर्न railway जयपुर, यहाँ पर जो है नौ लाख इकसठ हज़ार के आसपास जो है फॉर्म फिलअप हुआ था। और दोस्तों जो सीट है यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल वैकेंसी कितना है five thousand two hundred forty nine. और देखिए दोस्तों यहाँ पर पर सीट कंपटीशन जो है वो है वन हंड्रेड एटी थ्री। नेक्स्ट देखिए दोस्तों साउथ ईस्ट सेंट्रल railway, यहाँ पर जो है बिलासपुर का ये है, यहाँ पर जो है दो लाख तिरासी हज़ार लोगों लोगों ने जो है फॉर्म फिलअप किया था। और दोस्तों यहाँ पर जो है टोटल वैकेंसी है सोलह सौ चौंसठ।
और यहाँ पर देखिए दोस्तों 170 जो है पर सीट कंपटीशन है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों ईस्ट सेंट्रल railway जो है हाजीपुर का, वहाँ पर देखिए क्या दिया गया है कि पाँच लाख छिहत्तर हज़ार के आसपास जो है फॉर्म फिलअप हुआ था। और दोस्तों यहाँ पर जो है तीन हज़ार पाँच सौ बासठ जो है टोटल वैकेंसी है। और देखिए दोस्तों पर सीट कंपटीशन जो है वन हंड्रेड सिक्सटी टू है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों दिया गया है नॉर्थ ईस्टर्न railway गोरखपुर वाला, उसमें जो है छः लाख बीस हज़ार लोगों ने जो है फॉर्म फिलअप किया है। और दोस्तों जो टोटल वैकेंसी है वो है चार हज़ार दो। और नेक्स्ट देखिए दोस्तों पर सीट कंपटीशन है दोस्तों one hundred five fifty five. Next देखिए नॉर्थ नॉर्थन railway जो दिल्ली का है वहाँ पर जो है उन्नीस लाख तीन हज़ार लोगों ने जो है यहाँ पर फॉर्म फिलअप किया है। ये जो है ये बहुत ही ज़्यादा, ये सबसे ज़्यादा फॉर्म फिलअप यहाँ पर हुआ है। पर दोस्तों यहाँ पर बता दूँ कि यहाँ पर वैकेंसी भी सबसे ज़्यादा है जो है तेरह हज़ार एक सौ तिरपन। और दोस्तों यहाँ पर जो है पर सीट कंपटीशन जो है वन हंड्रेड फोर्टी फोर है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों अगला ये जो जोन है, ये जोन उतना ज़्यादा डेंजर तो नहीं है, आप उतना ज़्यादा डेंजर इसे तो आप नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पर जो है पर सीट कंपटीशन बहुत ही ज़्यादा थोड़ा थोड़ा सा कम कम है। और दोस्तों देखिए ये सातवां जो जोन है वेस्ट सेंट्रल railway जो है जबलपुर वाला, यहाँ पर दोस्तों जो है पाँच लाख अट्ठाईस हज़ार लोगों लोगों ने जो है फॉर्म फिलअप किया है। और दोस्तों जो चार हज़ार उन्नीस लोगों लोगों का जो है यहाँ पर वैकेंसी है। और दोस्तों देखिए पर सीट कंपटीशन यहाँ पर वन हंड्रेड थर्टी वन है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों नंबर एट वाला जो जोन है ईस्ट कोस्ट railway भुवनेश्वर वाला, ये जो जोन है ये तीन लाख अठारह हज़ार जो है यहाँ पर candidate ने जो है अप्लाई किया है। और दोस्तों जो है दो हज़ार पाँच सौ पचपन जो है यहाँ पर सीट वैकेंट है। और यहाँ पर पर सीट कंपटीशन दोस्तों एक एक सौ चौबीस है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों नॉर्थ फ्रंटियर railway जो गुवाहाटी में है उसमें जो है तीन लाख बानवे हज़ार लोगों ने जो है यहाँ पर जो है फॉर्म फिलअप किया है। और दोस्तों जो अट्ठाईस हज़ार अट्ठाईस सौ जो है चौरानबे जो है लोगों को जो है यहाँ पर वैकेंसी है। और दोस्तों एक एक सौ बाईस जो है यहाँ पर पर सीट कंपटीशन है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों ईस्टर्न railway जो कोलकाता का है इसमें जो है इसमें भी दोस्तों बहुत ज़्यादा लोगों ने अप्लाई किया है। और दोस्तों वैकेंसी भी बहुत ज़्यादा था। देखिए क्या ग्यारह लाख एक चौंसठ हज़ार जो है लोगों ने यहाँ पर अप्लाई किया है। और दोस्तों यहाँ पर जो है वैकेंसी है दोस्तों दस हज़ार आठ सौ तिहत्तर। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर जो है पर सीट कंपटीशन दोस्तों 107 है, यानी बहुत ही ज़्यादा कम है। और नेक्स्ट देखिए दोस्तों अगला जो जोन है दोस्तों इसे आप जो है safe zone कह सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जो है पर सीट कंपटीशन आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा कम है। ये जो जोन है आप देखिए क्यों कौन सा कौन सा जोन है कि साउथ साउथ सेंट्रल railway यानी दोस्तों जो है सिकंदराबाद वाला, उसमें जो है नौ लाख उनपचास हज़ार जो है लोगों ने जो है यहाँ पर फॉर्म फिलअप किया है। और दोस्तों जो है नौ हज़ार तीन सौ अट्ठाईस जो है वैकेंसी है और दोस्तों एक सौ एक का जो है पार सीट कंपटीशन है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों साउथ ईस्टर्न railway जो कोलकाता में है, इस, इसमें जो है चार लाख चौरानबे हज़ार लोगों ने जो है यहाँ पर अप्लाई किया है और दोस्तों जो है चार हज़ार नौ सौ चौदह जो है यहाँ पर सीट वैकेंट है और यहाँ पर जो है दोस्तों पार सीट कंपटीशन एक सौ के आसपास है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों क्या दिया गया है कि नेक्स्ट यहाँ पर दिया गया है कि सेंट्रल railway मुंबई, यानी दोस्तों मुंबई का जो सेंट्रल railway है वहाँ पर भी दोस्तों जो है safe zone रहेगा कि यहाँ पर जो है नौ लाख सात हज़ार लोगों ने जो है यहाँ पर अप्लाई किया है और दोस्तों यहाँ पर नौ हज़ार तीन सौ जो है पैंतालीस का जो है वैकेंसी है और दोस्तों यहाँ पर से नाइन्टी सेवन का जो है पार सीट कॉम्पिटिशन है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों साउथर्न railway चेन्नई, इसमें जो है दोस्तों इसमें भी नौ लाख लोगों ने जो है यहाँ पर अप्लाई किया है और दोस्तों जो है नौ नौ हज़ार पाँच सौ उनासी जो है यहाँ पर सीट वैकेंट है और दोस्तों जो है यहाँ पर जो है पार सीट कंपटीशन 94 है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों southern western south western railway Hubli, इसमें जो है कि छः लाख सत्तर हज़ार लोगों ने जो है अप्लाई किया है और दोस्तों यहाँ पर जो है पार सीट वैकेंट है कि seven thousand one hundred sixty seven candidate के लिए जो है यहाँ पर सीट वैकेंट है और दोस्तों इसमें जो है पार सीट कंपटीशन आप देख सकते हैं 93 है जो कि जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है। तो और दोस्तों ये जो है वेस्टर्न railway आखिर में आता आ रहा है जो मुंबई वाला, उसमें जो है नौ लाख बिरानबे हज़ार लोगों ने जो है यहाँ पर के क्या किया है कि फॉर्म फिलअप किया है। और दोस्तों देखिए यहाँ पर जो है दस हज़ार सीट यहाँ पर वैकेंट है और इसमें जो है पर सीट कंपटीशन 92 है। ये जो है ये सबसे ज़्यादा safe zone अभी तक है। और दोस्तों देखिए इसी तरह का कुछ जो है जोन बन, बना है। तो दोस्तों जो टोटल जो फॉर्म फिलअप हुए हैं वो है ए one point two five crore. और दोस्तों इसमें से बता दूं कि किस कुछ लोगों के जो है फॉर्म फिलअप कैंसिल हो गया है। तो दोस्तों आप यहाँ पर मान सकते हैं कि इसमें जो है कंपटीशन भी थोड़ा सा आपका कम होगा। और दोस्तों बता दूं कि इसमें जो है लगभग एक वन पॉइंट वन फाइव करोड़ के आसपास जो है लोग जो है exam देने वाला है। तो ने और दोस्तों यहाँ पर जो टोटल वैकेंसी है वो जो है एक लाख तीन तीन हज़ार सात सौ उनसत्तर है। तो दोस्तों बता दूं कि इसी तरह का कुछ जो है मैं पार सीट कंपटीशन आपका यहाँ पर हो रहा है। और दोस्तों बता दूं कि ये जो पार सीट कंपटीशन है ये शायद थोड़ा सा और भी कम होगा, क्योंकि जो है एक वन पॉइंट टू फाइव करोड़ लोगों ने जो है पहले अप्लाई किया था और दोस्तों बाद में जो वेरिफिकेशन के थ्रू जो बहुत से लोग जो है अभी कैंसिल हो गए हैं, उनका उनके बाद जो है वन पॉइंट फाइव करोड़ ही जो है लोग अप्लाई exam देंगे। तो दोस्तों इस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये जो ये जो danger zone वाला भी है, इसमें भी थोड़ा शायद एक दो candidate शायद हर एक शिफ्ट में जो है, हर हर एक zone में जो है कम होगा। और नेक्स्ट तो दोस्तों इसी तरह का वीडियो अगर आपको देखना है तो आप हमारे ये जो चैनल है Exameveryday, इसे आप सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और इस वीडियो को जो है आप लाइक एंड शेयर भी कर देना। Thank you दोस्तों।